ভোটের আগের দিন যোগী আদিত্যনাথকে শুভেচ্ছা জানাতে হাজির গোরক্ষপুরের কয়েকজন। তাদের সঙ্গে কথা বললেন আমাদের প্রতিনিধি সুচন্দ্রিমা।
উত্তরপ্রদেশের পূর্বাঞ্চলের সেই জমিতে এখন দাঁড়িয়ে রয়েছি যেখানে গোরখপুর কিন্তু একটা উল্লেখযোগ্য কেন্দ্র, কারণ যোগী আদিত্যনাথ উত্তরপ্রদেশের বিদায়ী মুখ্যমন্ত্রী এই কেন্দ্র থেকে লড়ছেন নিজের গড় এবং তাকে ভোটের আগের দিনই শুভেচ্ছা জানাতে এসেছেন এখানকার কিছু বাসিন্দারা। आप लोग सभी यहीं के हैं, आप लोग मुख्यमंत्री से मिलने आए थे?
जी हाँ।
आ, क्या बातचीत हुई?
उनसे बात हम लोग करने आए थे कि महाराज जी आपकी जीत हो रही है, आपको बधाई देने हम लोग आए हैं। यहाँ के मुस्लिम समाज सब आपके साथ है, इसी की बधाई देने उनको आए थे।
अच्छा, अलग से मतलब बधाई पहले दिन ही क्यों, इलेक्शन से पहले आप लोग साथ में थे?
यहाँ का देख हम लोग गोरखपुर का मुस्लिम समाज और खास करके पूरा उत्तर प्रदेश का भी मुस्लिम समाज इधर भाजपा के साथ है और गोरखपुर का मुस्लिम समाज मंदिर के अगल बगल या पूरे जिले के जितने मुस्लिम समाज महाराज जी के पक्ष में समर्थन दे रहे हैं और इससे हम लोग देख रहे हैं कि पूरा मुस्लिम समाज महाराज जी के पक्ष में है। हम लोग इसीलिए महाराज जी से आए थे मिलने, रिपोर्ट देने के महाराज जी आप इस बार दमदारी से लड़िए और पूरा मुसलमान समाज गोरखपुर का या आप मंदिर का अगल बगल सब निन्यानवे परसेंट मुसलमान भाजपा को वोट दे रहा है, महाराज जी को समर्थन दे रहा है। इसलिए हम लोग महाराज जी का अग्रिम बधाई देने आए थे।
तो बाबा से क्या उम्मीद है, ये पांच साल में उन्होंने जो जो किया है और अगले पांच साल अगर वो आएंगे तो क्या उम्मीद क्या है?
अगले पाँच साल आएंगे तो फिर अभी बहुत सारा काम है, जो जो सामने आएगी कि उसको जो है रखा जाएगा सामने बात और उनसे कहा जाएगा ये सब काम करने के लिए। और हमारे बुनकर समाज सब सारे रहते हैं, उनकी भी बात को रखा गया है, उन्होंने कहा ठीक है।
क्या उम्मीद है आप बोलिए?
हम लोगों की उम्मीद है कि जो भी स्कीमें आती हैं वो तो मुसलमानों को मिलती ही मिलती हैं, लेकिन यहाँ की कुछ समस्या है जो बुनकरों की, तो उसकी समस्या का भी समाधान महाराज जी ने कुछ किया है, उसका थोड़ा सा बाकी रह गया था, उसको भी हम उनसे कहने आए थे कि, कि उस समस्या का भी समाधान आप सरकार आते ही उसको कर दिए।
अयोध्या से वो यहाँ पे आ गए तो आप लोग इस बात से खुश हैं या फिर अयोध्या से लड़ते तो?
हम लोग तो खुश हैं, हम लोग तो खुश हैं कि हम लोग मुख्यमंत्री को चुनाव लड़ा रहे हैं आज की तारीख में, तो हम लोगों के लिए तो बड़ी खुशनसीबी है। ये लड़ करके तो अयोध्या से मथुरा से बहुत सी सीटों से जीत जाते चुनाव, लेकिन हम लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है ना, और आने वाले पांच साल भी बहुत अच्छा रहेगा।
चुनाव में योगी जी कभी कभी कह रहे अस्सी बीस की बात, तो उससे सहमत हैं आप?
अस्सी बीस की जो बात योगी जी ने कही है वो उन्होंने हिंदू मुसलमान को लेकर के नहीं कही है। अस्सी लोकसभा की सीट है उत्तर प्रदेश में, चौसठ सीट भाजपा जीती थी 2019 में गठबंधन के साथ अपने एनडीए ने, तो 80 का 80 फीसदी चौसठ ही तो होता है, यही बात उन्होंने कही है। बाद में ये बात नब्बे दस पे भी आई कि हमारे साथ नब्बे परसेंट लोग हैं, तो उसको विपक्ष ने दूसरे तरीके से रखा पब्लिक के सामने कि साहब ये हिंदू और मुसलमान की बात हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर हिंदू मुसलमान की बात होती तो हम लोग यहाँ क्या करते इस वक्त इस मंदिर के अंदर।
नारी सुरक्षा और विकास ये मुद्दा है, और क्या है? आ, आपके पास नौकरी है?
जी नहीं अभी तो पढ़ाई कर रहे हैं।
अभी पढ़ाई कर रहे हैं।
रोजगारी मुद्दा।
महंगाई मुद्दा है,
महंगाई भी है लेकिन रोजगार ज्यादा बड़ा मुद्दा है।
रोजगार का मुद्दा है।
जी जी
ये क्या कोरोना से पहले का है, कोरोना के बाद का है?
जी, दोनों टाइम का ही है। कोरोना से बाद का ज्यादा है।
तो क्या उम्मीद क्या है?
पूरी उम्मीद है, अब पूरी उम्मीद है।
रोजगार देंगे?
जी जी बिल्कुल देंगे।
কথা বললাম গোরখপুরের এখানকারই সাধারণ বাসিন্দাদের সঙ্গে। পোশাক দেখে কোনো বিচার করবেন না, কারণ এখানে তারা ভাইচারার কথা বলছেন, কোনো সাম্প্রদায়িকতার কথা তারা বলছেন না এবং সেখানে সম্প্রীতির কথা নিয়ে তারা বিদায় মুখ্যমন্ত্রী যোগী আদিত্যনাথের বাসভবনে এসেছিলেন, যা কিনা এই গোরখনাথ মন্দিরেই তাকে আগাম শুভেচ্ছা দিতে এবং তিনি আবারও এই পদে আসীন হবেন এমনটাই আশা জানিয়ে তারা এখান থেকে তার সঙ্গে সাক্ষাৎ করে চলে গেলেন। ক্যামেরায় সুবীর দাসের সঙ্গে গোরখপুর থেকে আমি সুচন্দ্রিমা, Kolkata TV।